असलाव अलेकूम मेरा नाम है शरजील और ये है ओपो रेनो 2 की वीडियो चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देगा और साथ साथ नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर देगा दोस्तो 17 अक्तूबर को ओपो रेनो 2 सीरीज को पाकिस्तान के अंदर लॉंच किया जा रहा है और इसके अंदर अभी फिलहाल दो मॉबाइल फोन को लॉंच करेंगे ओपो वाले जिसमें से एक ओपो रेनो 2 है और एक ओपो रेनो 2F है ओपो रेनो 2F की मैंने एक सेपरेट वी लेकिन पाकिस्तान में फिलहाल से दो वेरेंट्स आ रहे हैं बैरल यहां पर OPPO ANO2 के बारे में बात स्टार्ट करें तो स्टार्टिंग विद्धी प्रोसेसर यहां पर स्नैपड्रेगन 730G का चिपसेट देखने को मिलेगा अब स्नैपड्रेगन 730G एक गेमिंग चिपसेट है अब वैसे तो यह चिपसेट आठ टैनोमीटर टेकनलोजी पे बेस्ट है लेकिन इसकी परफॉर्मस जो है स्नैपड्र कि स्नैपड्रेगन 730G के मकाबले में और 25% की एडिशनल फास्टर परफॉर्मस मिलेगी स्नैपड्रेगन 710G के मकाबले में जो के मेरे इसाब से काफी चीज़ है इस प्रोसेसर की और लेकिन यहीं पर बाद आती है कि यह एक फ्लेक्शिय लेविल का प्रोसेसर तो नहीं ह लेकिन काफी सारी companies इसको अपने premium smartphone के लिए यूज़ कर चुकी है बैरल यहाँ पे कुल मेरा के बाद का मकसद यह हुआ कि इस processor के उपर आपको high graphics के उपर काफी अच्छी performance मिलेगी यहाँ पर RAM और ROM को जो वेरिंट आपको देखने को मिलेगा वो है 8GB और 256GB का OPPO Reno 2F के अंदर भी same variant है RAM का लेकिन यहाँ पे storage आपको OPPO Reno 2F के मुखाबले में काफी अच्छी देखने को मिल रही है बैरल यहाँ पे इस mobile phone की caught camera setup के बात करें तो यहाँ पर आपको 48MP का caught camera setup देखने को मिलेगा main camera के अलावा यहाँ पे आपको 13MP का telephoto unit देखने को मिलेगा 8MP का ultrawide sensor देखने को मिलेगा और 2MP का macro lens देखने को मिलेगा अब OPPO की तरब से यह बताया जा रहा है कि इस caught camera के अंदर 5X का hybrid zoom रखा गिया है जबके 20X का digital zoom रखा गिया है इसका मतलब है कि काफी है तक आप इसके अंदर zooming बगारा कर सकते हैं और photo quality काफी अच्छी आने वाली है बैरल यहाँ पर अगर front camera की बात करूँ तो front camera एक shark fin की form के अंदर मौजूद है लेकिन disappointed बात यह है कि यहाँ पर आपको 16MP का camera देखने को मिल रहा है और 16MP का camera flagship level के फून के अंदर काफी अजीब सा लगा मुझे अब open ने इस camera का look तो काफी unique बना दिये shark fin लेकिन फाइदा किया इस shark fin के अंदर जब 16MP का camera लगा हूँ बैर यहाँ पर अगर screen size की बात की जाए तो यहाँ पर आपको notch less 6.5 inches की amulet display देखने को मिलेगा और यहाँ पर resolution रखी गई है 1080p की और screen to body ratio यहाँ पर बताया जाता है 93% का जो के काफी जादा अच्छी चीज़ है इसके लावा यहाँ पर इस mobile phone की अंदर आपको under display fingerprint screen देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको 4000 mh की एक powerful battery देखने को मिल रही है जादा powerful तो नहीं है क्योंकि previous trends के अंदर आपने देखा कि 5-5,000 तक की battery आपको provide की जा रही है लेकिन बेरहल यहाँ पर सिफ 4000 mh की battery है और यहाँ पर आपको 20 watt की fast charging देखने को मिलेगी यह सारी specifications के बाद मैं अगर pricing की बात करूं तो इस mobile phone की price होने वाली है कोई 85,000 रुपे से लेके 90,000 रुपे के बीच में और अगर इस mobile phone को मैं OPPO Reno 2F के साथ compare करूं क्योंकि दोनों mobile phone के अंदर काफ़ सारी specification में similar लगी तो यहाँ पर आपको जो सबसे major upgrade देखने को मिल रही है वो है processor को लेकर और इसके लावा storage के दिर आपको almost double storage देखने को मिल रही है OPPO Reno 2F के मुखाबले में शर्जी साइनिंग ओफ, Allah हाफिज